आज को आपके साल निक्चे डिसकस करूंगी जिस टॉपिक पर हम डिसकस करने लिए हैं वो हमार पास है प्रापर्टी जिसकस करें प्रापर्टी लिसकर लायन यह इस लिहां से हैं कि आप पर निकाल के देख लो ग्यॉर्टि इंप पूछा गया है और पूछने लावाद आप पिर से नेक्स एक्जामपल करूँ उसमें यह चीज़ें आप से करवाई गई हैं प्रैक्टिकल करवा गो पता हो कि पता हुना जाए हैं ह पाली और हम पूपर्टी दें तोन है तो इस sum है summation जो इसको कह रहे होते है और residual error है वो कहते है इसको इकवल होता है zero के first property अब residual क्या है basically आप पीछे पड़ भी चुके हो अपने previous lecture में के हमारे residual क्या होते है हम कहते है जब हमारे पास original value और यह original value वाई है और जो expected value है जो हम expect का रहे है उसका जो difference है उसको हम क्या कहते है residual कहते है हमने previous अपने अपने अच्छी लेक्ट अधा वह दिसकस्त भी किया था for example अगर मैं कहते हैं कि जो आपकी original value आई है यह paper marks ले ले लेते हैं एक student है एच्छा student है उसके 90 marks आई है लेकिन जो मैंने estimate लगा है था इसकी study देखके उसके papers देखकर उसके test देखकर तो मैंने कहाता है 85 marks लाजिम लेगा तो जो estimated value और original value और difference है और यहां पर जो student मैंने कहा कि original mark उसके 90 ते मैंने estimate लगा है कि 85 आई गल तो वह जो फाइक वार है यह हमारे पर सुथ होता है residue difference ठीक है कि आपकी original value और estimated values के दर्मियान जो difference है that is called the residue तो हम कहते हैं कि यह properties है और इस लागा आपको question एक solve करने को भी मिलेगा कि जो residue का sum is equal to zero जो next इंशल्ला मैं example कर रहा होगी उसमें आप देखो कि हम उस question को solve करेंगे और residue का sum always equals to zero तो यह properties है और हमेशा ही होगा sometimes आप interview के लिए जा रहे होते हैं तब भी question आप से repeat और रहा होता है इक्वस्टू तुदः sum of the fitted value जो estimated values होते हैं मतलब क्या है कि sum of original value जो है sum of fitted expected value की equal होगा ठीक है और यह आपने याल है और सेम इसी तरह अगर हम y bar लेते हैं तो हम कहते हैं summation of y divided by n अगर अगर हम y bar head ले रहे हैं तो हम लिखेंगे summation of y head divided by n इस mean के जब आप sum लेगे और यह जो properties हैं कि आपको प्रूफ करने के लिए भी दीग लिए हैं practicals में आपको sometimes questions में आ जाती हैं जो मैं next example कराऊंगे तोटली इसे विबेस है तो आपने वह lecture भी लास्मी देखना थे करता कि आपके लिए प्रॉपर्टी जो भी के लिए हैं तो sum of y original values मैं आपको again and again कह रही हूँ वाइ हमारे पास शो कर रहे है original values को ठीक है original values जो आपके पास है और यह जो शो कर रहे है यह हम कहरे है estimated values को estimated values को हम की है जो हमने खुद से assume की है ठीक है we are not confirmed but we make the estimate we make the predictions ठीक है तो हमारे पास वो क्या होती है predicted values होती है estimated value होती है sometime the word is used the predicted same word is the meaning है कि आपने estimate ही करना है sometime paper में आपको prediction का word आगा है तो आपके पास कहें कि जो original value का साम हो estimated value के साम की equal होती है that is the second property of the least query question line third property हमारे पास क्या जाती है से एक और चीज़ तो इसके आपने याद रही है मैं यापकर करते हैं कि sum of y hat minus y bar is also equals to 0 यह भी हमारे पास किसके equal होगा 0k और यह हमेशा के case में होगा यह नहीं किस में इसी में बता रही है properties कहां इसी को चाहिए that is the confirmed value और जब question में आपको इस तरह की चीज़ दे दी जाती है तो अगर आपको properties की समझे है तो आपको answer 0 थी आना चाहिए अगर 0 के लावा कोई आ रहा है you are doing some mistake तो आपको रीचे करना चाहिए तो आपके पास आ जाता है यह सब्सक्राइब हमारे पास के हैं हम थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास में हम कहते हैं कि sum of squares of residual is minimum sum of squares of residual is minimum यह हमारे पास प्रॉपर्टी है अच्छा इसको अपन करते हैं summation of e square यह मैं open करने का आपको method भी बता दिती हूँ आपन करने हैं तो आपको यह अगर भूल भी जाती है equation तो आप उसको solve करके लिख सकते हूँ अब हमारे पास कहते हैं residual यहां हमने लिखा ना कि e square की बात हो रही है अब student आप देखो कि यहां पर हमारे पास sum of e square e square कहें basically residual है आपको show हो रही है यह वीडियो में residual है residual हमारे पास के इसके ही गए रहुता है student जो residual होते है वो इको लिखता है y-y head ठीक है इसके इको रहुता है आपने क्या करना है आपस में multiply करने जब multiply करोगे तो आपके पास यह values आज जाएंगी तो यह आपने mind में रखना है कि जो हमारे पास residual है वो हमारे पास क्या है वो आपने यार रहना है यह questions आप जब solve करोगे तो आपको आएगी I think जो accuracy कुंकि आपके course में यह properties और यह भी next example in full आपको दिया गया है और कहा गया है कि आप इसे प्रूव करोगे अगर आप वो यह side नहीं भी देते तो आपको बता है sum of residual is minimum तो आपको यह को याद रखनी पड़ेगी और आप यह पूल लेकर इसे apply कर गे fourth property is the last property है and हम कहते हैं कि the regression line always passes through the point of means ठीक है center of gravity of observed data कि जो आपकी values है ठीक है regression line regression line always pass through this center point point of mean point of mean कि वो हमेशा center जो हम करते हैं means x bar और y bar से जो है वो होकर जाती है आपकी value हो तो हम कहते हैं जो regression line है is always passes through the means center of gravity of the observed data this is the four properties है जो कि student बहुत important है यह आपकी theoretically भी आपके paper में आ रही होती है और practically जो है इंशलहलह मैं next example करवाऊंगी मैं क्यूं focus कर रही हूँ जादे तो I hope student आपको lecture की समझ आई होगी लेकिन अगर आपको फिर भी किसी भी किसम की confusion है आप मुसे discuss कर सकते हो जादे से जादे स्टूडन्स के जादे शेयर कीजिएगा अलाहाफिस